हमारे बीच में महिंदर अंबिड करजी भी है जो बावा साब के फालोवर हैं और बावा साब को इन्होंने बहुत अध्यन क्या है सर आज का जो जो प्रोडाम है सम्विधान दिवस मनाया जा रहा है इसका क्या उद्देश है इसका सर उद्देश से केवल इतना है कि हम सम्विधान के बारे में जाने और लोगों को बताएं सम्विधान में जो अधिकार हमें दिये गए हैं हमें उनके बारे में हमारे लोगों को और देश के लोगों को उसके बारे में बहुत जादा जानकारिया नहीं है हमें वो चीज देता है जो हमें सिख्छा के माध्यम से आगे तक ले जाने में एहम रॉल निभादा है तो समिदान में जो जो सक्टियां जो जो अधिकार हमारे नागरिकों के दिए हुए हैं हमें उन अधिकारों को समझना बहुत जरूरी है उस अधिकारों के तहत हमें अपना जीवन किसार से जिए जाये इसकी पूरी-पूरी हमें सुरक्चा सम्थान हमें देता है और हो में उसके बारे में पता होना चाहिए कि सम्थान आके रहा, किस तरह से सुरक्चित रखता है तो इस संभीधान की बनिश्वत आज देश का हर जर्रा जर्रा यहां तक की जो भी देश की सीमा के अंदर हैं, वो हर चाहे नदी, पहाण, नाले, नदी, जो भी सीमा समुद्र है, वो हर इस संबिधान के माद्यम से देश हमारा सुरक्षित है और इसी देश की संबिधानिक विवस्ता के तैत हम लोग आज यहां पर खुली शांस ले रहे हैं इसी संदर में मैं कहना चाहूंगा कि बाबा साब का यह अगर संबिधान हमारे बीच में नहीं होता तो हम आज य है ऐसा माहूल सलेवरेट नहीं कर रहे होते हम बाबा साब के इस अनुपम भेंट को अनुपम उपहार को जो दुनिया की सर्वोत्तम पुस्तक कहा जाता है सभारतिय संबिधान उसको सरक्षित रखने की पूरी-पूरी हम जिम्मेदारी समझते हैं हर नागरिक की संबिधान के पृति स्रद्धा और उसकी पालना में जो भी हम अपनी तरफ से कोशिस कर सकते हैं वह कोशिस हमें करनी चाहिए हर और इसकी सुरक्षा के लिए भी हमें जी जान लगा देना चाहिए बाबा साब ने कहा था कि मेरे मरने के बाद मुझे मरना मत समझ लेना मरा म बाबा साब का यह संदेश और अपने इस विशाल जन समुदाय को विशाल युबा पीडी को इस सुसिक्षित समाज को मैं बाबा साब का एक मुख्य संदेश और पहुचाना चाहूँगा अपने माध्यम से बाबा साब ने कहा था कि मेरे जाने के बाद समाज के लोग सी ही समझ में आएगा और ऐसे सुषिक्षित युबा अपनी काबलियत बल पर अपने इस विशाल अनपड समाज को दिशा निर्देशन का काम करेंगे और इसको उद्वोधन का काम करेंगे माने जगाने का काम करेंगे और अगर यह युबा भर्ऱ इस zu प्रक्राइब को नही की होगा सोचिए अगर आज बाबा साब ने हम से यह पिक्चा की थी तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हाज हम सुषिक्चित हो चुके हैं हर आदमी यहां पर जो एक आज की डेट में इतना सुषिक्चित होना बहूत काफी है मैं समझता हूँ कि इतना ही आज से हर सुषिक्चित युबा की वीजिम्मेदारी बनती है कि हम बाबा साब के इस संदेश के महत को समझें और आप लोगों को जागरूख करने में अपना इस हैयो करें बल DaNat बात जबेंट जबारत